नमस्कार दोस्तो डीपी गडेनिंग चैनल में आप सोभी का स्वागत है दोस्तो आज मैं आप लोग को एक निया तरीका से मुस्रूम उगाना सिखाऊंगा भीडियो को आप लोग लाश्टक जुरूर दिखेगा बहुत ही आसन तरीका है पर कोई इसको आसनी से घुआर में उगा सकते हैं कोई भी प्रोच्वें नहीं मैं गया दोस्तो, सबसे पहले एक प्लास्टिक गमला लेना है इसा य कि गमला लेके आप एक लोग की का सतसे इसका हैट जितना है उतना नाप करके इसको ले लीजिए उसी हाइट में हमको पेरा काटना है पेरा हम उसी माप काई सबसे काटेंगे पहले तो पेरा का गोड़ा थोड़ा काट देना है पेरा का गोड़ा काटने का बार इसको हम बीज में दो जगा बांद देंगे ऐसे तो नॉर्मल हम लोग क्या करते हैं जो मौसम का बेट डालते हैं तो एक बंडॉल से हम एक बंडॉल पेरा निकल लेते हैं लेकिन इसमें से हम क्या करेंगे कम से कम दो से तीन बंडॉल हम निकलेंगे यह से ही बीच बीच में हमको बांद देना है बांदने के बाद इसको हम काटेंगे हर बंडॉल का हाइट कम से साथ इंच तक होना चाहिए उससे ज्यादा होगा तो कोई प्रॉब्लेम नहीं है लेगिन हम उसी हिसाब से काटेंगे जितना पेरा हमको जोरुत है उसी हिसाब से हमको काटना है और सारे पेरा एक की हिसाब से काटना है एक साइज से काटना है जो एक छोटा शालोक्टी में रखा था नाप करके उसी हिसाप से मैं काट रहा हूँ देखे इस में पेरा ज़्यादा बरबाद नहीं होता है पेरा कम खर्चा होता है और इसमें प्रडक्शन भी बहुत आच्छा आता है अब हम क्या करेंगे इसका जो उपर का हिस्सा इसको हम इसमें इस तो फेकेंगे नह फिर से इसको चान करके हम रखेंगे 5-6 घंटा फिर उसको ले करके हम बेट डालेंगे अब मैं ये प्लास्टिक गामले में इसको भीगा लेता हूँ आपका पास और भी कोई बरतन होगा तो आप उसे में भीगा सेकते हैं अगर आप छोटा मोटा घर में खाने के लिए मसर्म होगाना चाहते हैं तो आप इसे कर सकते हैं फिर उसको 8-10 घंटा पानी में भीगाना पड़ेगा अब इसमें पाने डाल देते हैं अगर ठेस पेरा होगा तो आप इसमें नर्माल पाने डाल कर इसको भीगा सकते हैं अगर थोड़ा सा पुराना होगा तो जो चुना हम खाने में मिलाते हैं उसको थोड़ा से देके आप इसको भीगा सकते हैं यह से ही पानी में पूरी तर से डूप कर रहेगा, आठ से दस गुंटा फिर इसको छाना जाएगा, इसको छान के इसे खड़ा करके रखेते हैं, लेकिन बहुत जोर से बारिश हो रहा है, इसलिए इसको ढखके रखेते हैं, लेकिन इसमें से पानी आची तर से नहीं निकला ह थाय पैड डालने से पहले पानी से पानी निकलता रहेगा तो आप इसको हाथ में Мार पानी को बाहर निकल दीजिए अट इसको को लेके पानी जादा रहें गोड़ा करके आपको रखना है सारे को गोड़ा आपको की कर ख़ें defending जो मीडिल हिस्से का पेरा है जो रुपूर का हिस्सा पेरा है सारे पेरा का जो नीचली हिस्सा है उसको आपको क्या करना है एकी शाइड करके रखना है अब ये स्पॉन को हम निकल लेते हैं जिसको हम बीज केते हैं इसमें है बैसन अब इसका पर स्पॉन को डाल देता हूँ छोटा छोटा टुकडा करके डालूँगा फिर इसका साथ थोड़ा बेस्वन भी दे देता हूँ बाहर से थोड़ा अंदर रहेगा और यहां पर एक बात में बता दूँ पेरा का गोड़ा एकी साइड करके आपकर रखना है जितना सारा पेरा आप डालेंगे इसमें सारे पे पहले बैसन को डाल दीजिए फिर इसके आपर इस पॉन को आप डाल दीजिए छोटा-छोटा टुकडा करके आपको डालना है थोड़ा-थोड़ा दुरी रख करके लेकिन बाहर से थोड़ा अंदर आपको डालना है और डालने का बात आपको क्या करना है यह से ही आप जैसे घुमाते हैं इसे घुमा घुमा करके इसको रोल बनाती जिए एक साथ में आपको क्या करना है बहुत सारे पेरा को बिछाए देना है इसके आपर बैसन और स्पोन दोनों डाल देना है फिर आपको क्या करना है इसको घुमा घुमा करके एक रोल बना लेना है एक की साइड गो हरा करके रखना पढ़ेगा लें आपको कि अबिंए लेग के बिंगे कीर इन और कर दोदार्ट करके लिए गया है मौश्रुम बेट डालने का सामधे हम लोग जो पेरा इस्तेमाल करते हैं वो पेरा एक बंडल में से एक बंडल ही निकाल लेते हैं उससे ज Landes नहीं निकल पाते हैं लेकिन his को हमने चोटा-चोटा करके काटा है और इसमें हमने तीन relie करके पेरा को निकाल को क्या करना है मैं रस्सी बिछा करके एककी साथ में सारे पयारा को आपको बिछा लेना है विछाने का भाथ आपको क्या करना है इसे गोल गोल घुमाके एक चुक का टाइप का आपको बनाना है और एसे रोल बनाके आप इसको आच्छी तरह से बान दीजिए ताकि ये पेरा एकदमी इधर इधर खिशकर ना चला जाए एक साइट पतला रहेगा, एक साइट मोटा रहेगा जी साइट में गोडा रहेगा, उस साइट थोड़ा मोटा रहेगा आपको क्या करना है, गोडा का साइट उपर करके रखना है जो गामले में हम लोग ये बेट डालेंगे वो गामले में पहले से हमको क्या करना है जो पेरा का उपर का हिस्सा हम लोग काट के रखे थे उसको इसका नीचे डाल देना है क्योंकि बारिस का मौसम में ये पेरा में ज़्यादा पानी रे जाता है ज़्यादा पानी रेने के बुझे से इसमें मसरुम आच्छी तरह से ने लेगा सुखा सुखा सा पेरा हमने नीचे डाल दिये हैं पेरा का उपर का हिस्सा वो क्या होगा इसमें से जो पानी नीचे की तरफ टपकेगा वो पानी इसको अबजर्ब कर लेगा और ये बेट खुराब नहीं होगा इसको आप डालके इसे आप समान कर दीजिए समान करने का बाद इसको हम क्या करेंगे एक सफेद पोलिथिन से इसको ढख के बान देंगे या एसे हम छोड़ देंगे साथ दिन के लिए इसको एसे रख देंगे साथ दिन से पहले इसको बिल्कुल भी हम लोग खोलेंगे नहीं एसे करके कहीं च्छाव जगा में रखना है पेड़ों का नीचे या घर में आपको रखना है जहां पे च्छाव है अब ये बेड़ साथ दिन का हो गया है साथ दिन का बाद इसका पोलिथिन जो हम लोग ढखके रखेते हैं इसको हम दो तिन होंटे के लिए खोल देंगे फिर इसलिए चार तर फेल जाएगा लेकिन आपको क्या करना है एक गुंटा दो गुंटा खोल देंगा बार फीचे इसको आपको एसे ढख देना है जब तक कि इसमें मसरूम नहीं हो जाता है तो तक आपको हर दिन पोलिथिन खोलना है और ढख देना है अब ये बेड़ 15 दिन क हो गया है 15 दिन का बाद इसमें पीन निकल रहा है देखिए चोटा चोटा मसरूम अभी होना शुरू हो रहा है अब ये 16 दिन का बेड़ हो गया है 16 दिन का बाद देखिए उही चोटा चोटा मसरूम अब थोड़ा बड़ा होने लेग रहा है ये काल को पूरी तर से मिचू इतना शुरूर हो गया है 17 दिन का सुभे का टाइम में देखिए सारे मुसरूम में चुरू हो गया है इसको तोल लिया जाएगा कितना मुसरूम हुआ है आप देखिए इसमें मैंने आधा पेकेट मुसरूम का सीट्स यूज किया था नर्माली हम लोग जो मुसरूम का बेड मिलेगा वही छोटा सा गामले में से दोस्तों आप एसे घर में मसरुम उगा सकते हैं जो लोग घर में खाने के लिए मसरुम का खेती करना चाहते हैं वो लोग घर में मसरुम मुखा के घर में खाने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं खास करके जिन लोग का पास खेती बाड़ी करने का जमिन नहीं है जो लोग का पास बिलकुल भी खाली जागा नहीं है मुखाने के लिए वो लोग एसे ही मुखा सकते हैं गामले में जब बारिश आएगा तो आप इसको उ तो भी आप मुसलूम का बंट डालते हैं जहां पे धूम लगता है डारि QUE市 अनलाइट आता है हों से आपको इसको विल ub you रखना है वहां पर रखने से उक्रणको क्या होगा एक भी मुसलूम नहीं मिलेगा आप चाव जगा में रखना है लेकिन जहां पे थोड़ा light आता है जहां पे थोड़ा light मिलता है जैसे कि सुभी का समय जहां पे light मिलता है उसी जगा में आप रखिए कोई problem नहीं है लेकिन direct sunlight में नहीं रखिएगा तो अच्छा रहेगा दोस्तों इसको आप घर में भी रख सकते है इसको पेड़ो का नीचे भी आप रख सकते हैं पेड़ो का नीचे आच्छा होता है और घर में भी आच्छा होता है लेकिन बिलकुल अंधेर में आप इसको मत रखिएगा ओ भया मसरूम का स्पोन का बारे में मेरे को पूछते हैं कि भाईशा मसरूम का स्पोन हम लोग को क ब्लोग को बहुत ही आसाने से शिट्स मिल जाएगा नहीं तो जो लोग बड़ा बला खेती करना चाहते हैं जैसे कि हर दिन कुछ ना कुछ मश्रूम मिलने का उमीद रखके ये लोग खेती करेंगे तो आप लोग एक काम कीजिएगा आप लोग का नजदिक ब्लोग में जाकर जिस ब्लोग का तहरे में आप लोग का घोर आता है आप उसी ब्लोग में जाकर के पता लगाईए कहां पे मस्रूम का सीट्स मिलता है आप लोग को पता चल जाएगा उमीद दोस्तों मेरा वीडियो आप लोग को जोरूर पसंद आई होगी अगर पसंद आए तो प्लीज ए देखिए बहुत सरे एसा है जो कि काल को मेचूर होगा आज इतना मुस्रम मैंने हर्वेस्ट कर लिया हूँ दोस्तों मुस्रम होगाना के बारे में आप लोग को सारी जानकरी मिल गई होगी अगर आप लोग का मौन में कई भी डाउट है तो आप लोग मेरे को कॉमेंट से जरूर दूंगा विडियो को अंतोक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद